चले दोस्तों पिछली क्लास में हम लोगों Bere ड़िया है घरी है वह क्या है गेंस यूनिफर्मली का मतलब गया वह लगातार क्या हो रही है तेज हो रही है घडी है जो लगातार तेज हो रही है ठीक है, और इसके अंदर क्या है, रविवार सुबह सात बजे, है ना, फाइब मिनिट सलो ओन संडे से वन ऐम, जो संडे था संडे को, मोर्निंग की बात है, और संडे को morning के अंदर देखो ये कितनी थी 5 minute क्या थी slow थी if it is 7 minutes fast on Tuesday और जब इसको मंगलवार को देखा गया तो ये मंगलवार को क्या थी मंगलवार को सुबह 7 बज़े जब इसको देखा गया तो ये 7 minute आगे मिलती है तो बताओ इस गड़ी ने सही समय कब दिखाया था तो दोस्तों इस सवाल को समझने कोशिस करना जब Sunday को जब ये घड़ी थी इसको किसी ने क्या कर दिया ऐसा मान लो आपकी इसको 5 minute पिछे कर दिया ठीक है और ये घड़ी कैसी है आपकी लगातार तेज होने वाली गड़ी है ये लगातार क्या हो जाती है गड़ी कुछ ना एक घंटे के अंदर कुछ ना कुछ मिनिट आपको क्या मिलेगी ये तेज हो जाती है तो ऐसे करते करते क्या हूँ संडे को जब सुबह 7 बजे थे तो इसको किसी ने क्या कर दिया कि इसको 5 minute पिछे करके इसको स्टार्ट कर दिया ठीक है 5 minute पिछे थी ये फिर उसको जब देखा गया कब देखा गया Tuesday को Tuesday को 7 a.m देखा गया तो ये क्या मिली? 7 मिनिट आगे मिली इसका मतलब दोस्तों कहीं ना कहीं जब ये गड़ी क्या हो जाती ये लगातार तेज हो रही है तो आपने इसको 5 मिनिट पीछे भी कर दिया है तो एक टाइम ऐसा आएगा इसके अंदर कि जब वो एक सही समय भी बताएगी फिर उसके बाद हो फास्ट होती चली जाएगी फिर वो आगे निकल जाएगी ठीक न? तो दोस्तों जब ये 5 मिनिट पीछे थी तो और फिर उसके बाद हो जब इसको देखा गया मंगलवार को देखा गया सुबह 7 वजे तो ये 7 मिनिट आगे मिलती है तो कही न कहीं बीच के अंदर इसने क्या बताया था? तो दोस्तों वही समय आप लोगों से पुछा गया है तब इसने सही समय कब दिखाया था? तो वह वाला टाइम बताये जब इसने क्या बताया था? एक बार इसने सही समय तो बताये बताये अरे कोई भी घड़ी है चाहिए वो सलो है, फास्ट है अगर ये पहले जो भी थी ये फास्ट चल रही है गड़ी लेकिन इसको 5 मिनिट पिछे कर दिया है तो ये चलेगी तो एक बार तो ये क्या बतायेगी, सही समय बतायेगी ये बतायेगी ठीक है ना? तो वो समय आप लोगों को find out करना है तो यहाँ देखना पर इस समय आपको बता देता हूँ ट्रिक किस तरीके से है यहाँ पर इसको find out करने की आप note down कर लेना इसको आप चाहिए गड़ी के अं एड़ कर देना है, slow, plus, fast और multiply क्या कर दोगे? वही कितने time में जो पूछा गया है ना? ठीक है न? जो time जो आर्स दे रखा है जैसे इसके इसके अंदर आप लोगों को क्या दे रखा है? वही कितने गंटे हो गए? यहाँ से यहाँ पर क्या हो गया? संडे से लेकर के मारते कितने हो गए? तो total time से आपको क्या कर देना है? इसको ऐसे लिख देता हूँ, total time से आपको क्या करना है? multiply करना है. ठीक है दोस्तों, तो आपके पास में क्या रहेगा? यह formula रहेगा, यह trick रहेगी, इससे आप क्या कर सकते हो? find out कर सकते हो. अब यहाँ पर क्या हो गया slow है, पहले मेरे पास में कितनी थी? slow यह fast थी, देखो 5 मिनिट इसको क्या कर दिया था? पीछे कर दिया था, ठीक है न? slow कर दिया है न? और यह slow plus fast यह दोनों आप लोगो करवाना है. पहले कितनी हो गई? पहले तो यह पीछे थी, और फिर क्या हो गई? इसके बाद में यह fast हो गई है, तो यहाँ पे दोस्तों किस तरीके से हमको रखना है? देखना, संडे को, भई संडे की मैं 7 अम बात करता हूँ सुबह, हाँ न? संडे को सुबह 7 बजे, फिर मंडे का सुबह 7 बजे और ट्यूजडे का 7 अम, तो कितना हो गया? भई 12, अरे यहाँ पे संडे को सुबह 7 बजे कितने हो गए? आपके पास में, है न? मंडे को सुबह 7 बजे तो कितने हो गए? आपके पास में टोटल 24 गंटे का हो गया? रविवार, सोमवार और मंगलवार, तो 24 और 24 और 24 कितने 24 गंटे का समय आपके पास में हो गया न? पूरा का पूरा 48 गंटे, दो दि तो यह कितना slow या fast है, देखना 5 minute slow है, तो इसमें से slow थी या fast थी, जो भी बोल दोगे 5 minute slow हो गई, फिर उसके बाद में slow plus fast, मतलब 7 plus 5, और फिर क्या कर दोगे उसको, भी कितना time है total, 48 hours है, तो 48 से क्या कर दिया, इसको मैंने multiply कर दिया, तो यहां पर कितना आ जाएगा देखन 7 और 5, 12 हो गया, 5 upon क्या हो गया, 12, multiply by क्या हो गया, 48, तो 12 चोके 48, टोटल कितना हो गया, 20 hours, भी मतलब क्या हो गया, 20 गंटे, अब देखना सो दोस्तों, यह 20 गंटे बाद में क्या हो जाएगी, यह गड़ी क्या बताएगी, सही समय बताएगी, तो इस सवाल का answer क्या बन ज 24 hours बाद में यह क्या हो गया, यह तो संडे का सूबह, संडे को सूबह 7 बजए, तो यहां पर 24 गंटे बाद में क्या हो जाएगा, Monday 7 a.m. समझ में आगी, 24 गंटे बाद में Monday 7 a.m. लेकिन मेरे को तो 20 गंटे बाद यह समय बताएगी, तो यहां पर 7 बजए से मेरे को कितना आना है पीछे, दोस्तों, यह 20 गंटे थे ना, तो मेरे को इसमें से क्या कर दो, आप 4 गंटे वापिस बैख आजओ, तो 4 गंटे आप बैख आओगे, कितना आजएगा, 3 बजए, सुबह 3 बजए, कब मंडे को, मंडे को सुबह 3 बजए यह क्या बताएगी, सही समय बताएगी, एक बार फिर से समझने कोशिश करना, इस तरीके का सवाल है, मेरे को किस तरीके सोल करना है, घड़ी क्या हो जाती है, आपके पास में एक यूनिफॉर्म ली यह गड़ी क्या है, लगातार तेज हो रही है, अब इसके अंदर क्या हो गया जब इस गड़ी को आप कितना ही पीछे कर दो वली एक समय ऐसा आएगा वो दो दिन, पांस दिन, दस दिन, कितने दिन बाद में एक समय ऐसा आता है कि गड़ी आपको सही समय बताएगी, बताएगी, तो इसमें क्या कर दिया था, संडे को सुब आड़ाट करने के लिए मेरे पास में क्या हो गया formula यह हो गया वह इसके अंदर जितना भी आपको दे रखाता कि देखो जैसे इसे दे रखा है ना उसके बाद में slow और fast ठीक है न फिर बाद में कहीं न कहीं एक time के बाद में फास्ट गो जाएगी तो दोनों का क्या कर देना है एड कर देना है वो टोटल टाइम जो दे रखा है हना संडे को पहले थी और फिर उसको मंगलवार को देखा गया तो टोटल टाइम क्या कर देना उससे multiply कर देना तो यहां कितने होगे 48 गंटे होगे multiply कर दिया simple सी calculation थी आप लोगों ने solve कर लिया clear है एक सवाल आप लोग करके इसको मेरे को दिखाना मैं अभी आप लोगों लिए एक सवाल बना देता हूँ ठीक है उसको आप solve करके देखिए clear है तो आप इसको note down कर लो त इसी में कुछ correction कर देता हूँ ना आप जब तक इसको note down करो मैं इसको सवाल को थोड़ा बना देता हूँ इसको तो मिटा देता हूँ ना चलो एक सवाल और बना देता हूँ देखना सवाल किस तरीक है एक घड़ी है उस घड़ी के अंदर उसको संड़े को सुबह इसको नो बज़े कर देता हूँ ना 9 a.m. एक संड़े को सुबह नो गड़ी के अंदर जो सुबह का जो नो बज़े है उस टाइम गड़ी क्या थी दस मिनट पीछे कर दी उसको ना दस मिनट पीछे थी यह गड़ी क्लियर है एक नया क्यूशन बना रहा हूँ ठीक है ना इस क्यूशन को आपको अपने प्रेक् गर देता हूं। उद्वार को 9 बजे जब इसको देखा गया है तो ये 8 मिनिट आगे मिली है तो बताइए इस गड़ी ने सही समय कब बताया था है ना सही समय कब बताया था तो दोस्तों सिंपल सा फोर्मुला है आप लोगों को इसमें वेल्यू रखनी है और इसको सोल करना है करके देखो एक का जोड दिखना है फिर टोटल कितने गंटे होगे देखो संडे मंडे ट्यूजडे और वेनजडे टोटल कितने होगे तीन दिन होगे महले चोई थी यह बैता है 72 आर्स होगे क्लियर हुआ तो यहां सी क्या हो गया मैं इधर सोल कर देता हूं इसको देखना 10 अपॉन 18 मंट 10 मिनेट स्लो थी फिर यह क्या हो जाती फास्ट हो जाती है तो जो भी लिख दिया स्लो और फास्ट का दोनों का सम हो गया तो यहां पर मैं लिख दिया है तो दोस्तों यहां समझना इस सवाल को बही कितना बता देगी इधर देखो संडे को सुबह 40 गंटे अपने हो संडे 9 a.m. से अगर मैं 24 गंटे की क्या करूँ बात कितने होगे टोटल 48 पे चला जाता हूँ न 48 आर्स बाद में बात करूँगा तो क्या हो गया संडे, मंडे और टूजडे कितना आजाएगा समय टूजडे कितना आजाएगा 9 बजे की बात करूँ Tuesday नो बजे बात करूँ 48 गंटे बाद में क्या हो जाएगा यह सही समय मेरे बताती है तो 40 गंटे बाद तो इसमें से क्या कर दो दोस्तो आठ गंटे पीछे आजाओ इसमें से 8 गंटे पीछे आजाओ इस संडे को नो बजे से 48 गंटे आगे गया तो मंगलवार को 9 बजे लेकिन मुझे तो 40 गटी आगे जाना था तो ये 8 ज्यादा एक्स्टा चला गया न उसको कम कर दो तो यहाँ पेस देखो क्या हो रखाया ये मंगलवार के सुबह 9 बजे में तो 3 गंटे पीछे आया तो 6 बज गए और फिर 5 चले जाओ और पीछे तो कितना हो जाएगा आपका जो Tuesday का ही कितना हो जाएगा रात का एक बज जाएगा न तो मतलब 1 एम 1 एम क्या हो जाएगा मंगलवार को सुबह जो एक बजे ये क्या बताएगी सई समय आपको बताएगी Tuesday को दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे तो यह गड़ी सही समय कब बताएगी मंगलवार को सुबह 1 बजे clear है मैं यहाँ लिख देता हूँ और अगर आपको नहीं दिखा रहा हो Tuesday को सुबह 1 बजे रात को 1 बजे क्या बताएगी आपको यह सही समय बताएगी तो दोस्तों आपको यह समझ में आ गया कोई सिंपल से सवाल है क्या हो जाता है गड़ी क्या और यह लगातार तेज हो रही है चलो एक सवाल और करवा देता हूँ आप लोगों को न ऐसा ही भी slow हो चाहिए fast हो कोई फरक नहीं पड़ता है आपने यह लिखना है फिर दोनों का addition यह करना है और यह करना है एक सवाल आप लोग और solve करके बताओ एक ऐसा ही सवाल और बनाता हूँ पहले इसको note कर लीजे फिर एक सवाल और लिख देता हूँ मैं यह लिख लिख लिया होगा आप लोगोंने चलो मैं एक सवाल और बना देता हूँ उसको आप solve करके देखो चलो यह सवाल यह याद रहे गे आपको ट्रीक आपको याद रहीगी योगी इसको भी मिटा देता हूँ मैं एक सवाल संडे इन यह संडे का क्या है सुबह 10 बजे एक घड़ी क्या थी एक घड़ी को क्या कर दिया गया या फिर एक घड़ी 7 मिनिट थी ठीके न तेवन मिनटे फास्ट थी और जब इसको देखा गया कितना कर देते हैं इसमें देखो Tuesday Tuesday को इसको कर देते हैं 10 PM जब इसको Tuesday को 10 PM को देखा गया तो ये कितनी थी 8 मिनेटे पीचे पाई गई है ठीक न दोस्तों तो ये गड़ी कोन सी किस तरीक है गड़ी होगी होते होते एक समय तो यह सही बताइगी फिर उसके बाद में यह धीम्य हो गई है जब इसको देखा गया मंगलवार को 10.10 p.m. जब इसको देखा जाता है तो यह कितनी हो जाती है आट मिनिटे पिछे हो जाती है तो दोस्तों बताईए कि इसने सही समय कब बताया था सवाल कैसा हो गया आपका समझ में आगा तो बताईए इसने सही समय कब बताया था थोड़ा सा माइंड लगाओ वही क्या हो गया जो उपर वाली चीज उपर लिखते हैं नीचे इन दोनों का एडिसन लिखते हैं multiply by आर्स कितने वो count करो गलती होने के यहां पर chances है कितने घंटे हैं वो आप इसमें count करो कि यह total कितने घंटे होगे संडे को सुबह 10 वजे से लेकर के 10 वजे तक कितने होगे अब देखो गलती क्या होगी दोस्तों गलती बस इतनी होने वाली आपको पी-म पकड में नहीं आएगा ठीक है ना अब संडे मंडे आप क्या गलती करोगे बहिए संडे को 10 वजे फिर मंडे को सुबह 10 वजे किते होगे 24 गंटे होगे 24 के बाद में Tuesday को सुबह 10 वजे कितने हो जाएंगे 48 गंटे होगे तो 60 hours की total जो time है वो मेरा 60 hours हो गया यह तो आपको समझ में आ गया है जो उपर वाला है उसको उपर ही लिखना है नीचे क्या लिखना है इन दोनों का add करना है multiply by में total कितने गंटे हैं वो क्या करना है मेरे को multiply करना है तो दोस्कों यह कितना हो जाएगा 7 upon 8 और 7 15 into 60 कितना हो ज में बताएगी तो दोस्तो 28 hours इसके अंदर क्या कर लो आप है count कर लीजे इसके अंदर कितने आते हैं अरे वो तो करी लो ना अब तो कोई दिक्कत है नहीं अब तो सवाल सोल हो गया 28 hours बाद सही बताएगी तो संडे की बात है संडे को सुबह 10 बजे से लेकर के अगर मैं इस 10 a.m. और फिर उसके अंदर क्या मेरों को 28 गंटे आगे जाना तो 24 ही हुए हैं तो इसमें क्या कर दो प्लस 4 ओर कर दो तो 10 बजे के बाद में कितना हो गया 10 में कितना हो गया 12 बज जाएंगे सोमवार के 12 बजने के बाद में कितना हो गया आपके पास में Monday 2 p.m. अरे Monday को 10 बजने 10 में 4 ओर जोर दो कितना हो जाएगा Monday 2 p.m. इसका सवाल क्या बन जाएगा आपका आंसर बन जाएगा तो दोस्तों यह सवाल आप लोगों को समझ में आये कि नहीं है वे किस तरीके के सवाल थे ये कि घड़ी क्या हो जाती है लगातार कोई घड़ी क क्या आउरी है slow हो रही है लगातार कोई घड़ी क्या आउरी है fast हो रही है तो किस तरीके के सवाल बनते हैं क्लियर हो गई दोस्त है तो यहां पर इस तरीके के जो टाइप 2 के जो सवाल अपने बनते हैं जो clock से related जो सवाल थे वो हम लोगों ने देख लिए फिर एक छोटा ठीक है फिर मैं मिलता हूँ टाइप 3 के साथ में आप इसको note down कर लो चलो दोस्तों टाइप 3 के जो सवाल हो हम लोग देख लेते हैं वे तीसरे टाइप के सवाल किस तरीके के बनते हैं उनको देखते हैं हम लोग देखो इस बार अप घड़ी में क्या है एक clock which gains 1 hour in every 24 hours is set right on Sunday 10 है आप देखो जो क्या है ये घड़ी क्या है आपके पास में जो हर 24 गंटे में क्या हो जाती है एक गंटे तेज हो जाती है है ना हर 24 गंटे में क्या हो जाती है ये एक गंटे तेज हो जाती है ठीक ना एक गड़ी जो की हर 24 गंटे में एक गंटे तेज हो जाती है रवि ए सुझ कर दिया जब क्या हो ग्याहता है यहां पे समझजो कब का दिखा रहा है संड़े 10 अम सुबह ये संड़े को सुबह 10 बजे क्या किया जो ये खराब वाली गड़ी है उसको सही वाली गड़ी के साथ में मैच करके और रख दिया गया और फिर उसको क्या किया देखा गया यहाँ पे समझना फिर क्या हो गया Tuesday 12 पीम ठीक है न इसको जब देखा गया यहाँ पे हना तो इसके अंदर अब इतना तो चीज ये confirm हो गई आप लोगों को कि सर ये जो घड़ी आपने जो हना सही वाली गड़ी के साथ में एक तो राइट वाली गड़ी जब आप देखोगे यहाँ पे जब Tuesday के 12 बज़ी होएं जब आप खराब वाली गड़ी को देखोगे तो गलत टाइम बताएगी इतना तो आपको confirm होगे क्यों क्यों कि हर 24 गंटे में क्या हो जाती है गंटे तेज हो जाती है तो यहाँ दोस्तों यहाँ पे मेरे को इतना पता चलिए कि गलत टाइम बताएगी तो इस टाइम आपको बताना है कि जब वो खराब वाली जो घड़ी है वो आपको जब 12 बज़ी दिखा रही है उस टाइम एक्चुल में सही टाइम क्या हो रखा है वो टाइम आप लोगों को पताना है तो यहाँ पे आपको इतना पता चलिए कि भई सही वाली घड़ी क्या होगी यहाँ पे इतना तो देखो यह कनफोर्म है जब सही वाली घड़ी के अंदर कितना 24 गंटे ट्रेवल करती है तो यह कही ना कहीं क्या चली जाती है गंटे ज्यादा चली जाती है अरे जब यह 25 गंटे चलती है तो यह क्या होगी यह कम चलती है या फिर क्या होगी जब यह 24 गंटे चलती है तो क्या हो जाएगी जो गलत वाली जो गड़ी है रोम वाली जो घड़ी है वो कितना चल जाती है एक गंटे एक्स्ट्रा क्योंकि हर 24 गंटे में क्या हो जाती है वो एक गंटा तेज हो जाती है तो जब यے सही वाली गड़ी 24 गंटे दिखाएगी तो उसके अंदर कितना हो जाएगा पचसीज़ गंटे वह आपको दिखाएगी तो ये पचसीज़ गंटे चल चुकी होगी तो दोस्तों यहां समझना इसने टोटल कितना देखना है यहां पे कितना time travel किया इसने Sunday, Monday का 10 बजे कितना हो जाएगा आपके बास में 24, Monday और फिर Tuesday के सुबह 10 बजे तक कितना time हो जाएगा, 48 गंटे और फिर Tuesday क्या होगे, 12 बज गया, तो total कितने हो गए, यहां पर यह 50 गंटे चलिए यह गड़ी, समझ में आ गया, तो मतलब जो गलत वाली 25 गंटे चलती है, तो actual में जो right समय हो कितना होता है, 24 होता है, तो जब बस यह हो गया, जब यह 25 चलती है, इसमें कितना हो गया, 24 हो गया, तो जब यह 50 चलेगी, तो बताईए इसके अंदर कितना हो गया, और वही वाली बात न, एक रुपे की 10 टोपी आती है, तो 10 रुप जब यह 50 चलेगी, तो यह कितना चलेगी, तो दोस्तों जब एक का माननी निकाल लेते हैं, 24 बटे में 25 और multiply वाई क्या कर दोगे, 50 बटे, इतना तो आप लोगों वो पता हो गई होगा, तो यहां से एक गंटे की वेलो निकाल ली तो 24 बटे, 25 और 50 गंटे, टोटल कितनी चलिए एक घराव वाली गड़ी, जब यह 50 गंटे चलिए, तो इसमें सही वाली में कितना टाीम हो जाएगा, कितनी चलेगी, तो यह आपको बतानblaगी, तो दोस्तों यहां एक चीज आपलोगों को समझ में आगी होगी, कि विभी जो सही टाइम है, वो कितना बताया जाए है तो 48 गंटे आप आगे जाओगे Sunday, Monday और Tuesday ठीक न? Tuesday को कितना 10 बजे का time हो रखा होगा? जब आपकी गलत वाली घड़ी कितना time बता रही है? बारा बजे का time बता रही है तो actual में time हो रखा कितना होगा? उस time सही समय क्या होगा? मंगलवार के सुबह के 10 बजे हुए होंगे ये चीज समझ में आई की नहीं दोस्तों वैसे भी आप लोगों समझ में आगया हर 24 गंटे में एक गंटे तेज हो जाती है आपकी ए गड़ी तो सीधी सी बात है ये जब 25 गंटे दिखा रही है 20 गंटे ही हुए है और फिर उसके बाद में जब ये 50 गंटे दिखा रही है जो कितना 12 बजे का जो गलत वाली जो आपकी गड़ी है जो हर बार फास्ट हो जाती हो जब 12 बजे दिखा रही है तो एक्ट्वल वाली गड़ी में जो राइट समय क्या हुआ हुआ है तो right समय कितना हुआ है उसमें 10 ही बजरफ है ठीक है निकालने का तरीका क्या हो गया वो equation बनानी है 25 गंटे में ये 24 चल जाती है तो बताइए ये 50 गंटे में कितनी चलेगी ये upon में चला गया और इतने से multiply हो गया एक सवाल आप लोग करो ताकि क्या है कि concept आप लोग के clear हो जाए clear है इसको note down कर लो तब मैं एक सवाल और लिख देता हूँ clear है चलो मैं इसको रफ कर देता हूँ और एक नया सवाल लिख देता हूँ आप जब तक इसको note कर लो चलो मैं सोट में लिख देता हूँ सवाल गो एक घड़ी एक घड़ी हर 24 गंटे में हर 24 गंटे में आर्स में दो गंटे पिछे जा रही है ऐसा कर लो टू आर्स पिछे जा रही है एक घड़ी हर 24 आर्स में दो गंटे पिछे जा रही है इसे संडे 9 अम इसे संडे 9 अम सही मिलाया गया देखो एक घड़ी है वो हर 24 गंटे में क्या हो जाती है दो गंटे क्या हो जाती है लेट हो जाती है और इसे संडे 9 अम इसे क्या कया है इसको सही मिलाया गया है तब और इसे मिलाया गया और इसे कब देख लेते हैं अपन इसको Tuesday को जब 9 बजे रात को 9 बजे देखा गया और इसे 9 बजे देखा गया जब इसे Tuesday 9 पिम देखा जाता है तब इसे Tuesday 9 पिम देखा जाता है तो बताईए उस समय सही समय क्या था तो True Time आपको Find Out करना है जैसे ऐसे Find Out किया था न इसमें True Time क्या हो रखा है तो उसी तरीके से आपको True Time सही समय बताओ सही समय ग्यात करो दुबारा समझना ये वाली गड़ी क्या थी वाली गड़ी क्या थी आपकी 24 गंटे में कितने हो जाती एक गंटे तेज हो जाती और ये गड़ी क्या हो जाती हर 24 गंटे में क्या हो जाती है दो गंटे पिछे हो जाती है ठीके न ये गड़ी क्या हो जाती है दो गंटे पिछे हो जाती है तो बताईए कि जब इस गड़ी को दुबारा कब देखा जाता है संडे को जब इसको गड़ी को दुबारा इसको सही मिलाया गया पहले तो इसको सही कितने बज़े मिलाया गया संडे को सुबह इसको क्या कर दिया है सही मिलाया गया फिर उसको देखा गया मंगलवार को रात को 9 बजे देखा गया है तो बताइए उस समय सही समय क्या हो रखा है उस गड़ी में तो आपको 9 बजावा दिखा रहा है जो खराब वाली जो आपने मिलाई थी जो हर 24 गंटे में 2 गंटे पीछे हो जाती है उसमें 9 बजावा दिखा देखो equation बनाओ और solve करने की पोचिस करो right or wrong एक तरफ right लिखो एक तरफ wrong लिखो पर सही गड़ी कितना चलती है क्या चलती है वो आप लोग इसमें बनाईए देखना है यहापे दोस्तों है क्या एक बार दुबारा समझ लो right or wrong अब क्या है जब इतना पता है आप लोगों को कि दो गंटे क्या हो जाती है कम समय बताती है दो गंटे पीछे हो जाती है हर 24 गंटे में क्या हो जाती है दो गंटे पीछे हो जाती है दोस्तों ठीक है न तो आपके पास में क्या बन जाएग equation सब्सक् dengan कि यह वाली कितने बताएगी Noise के अंतर कितने हो जाती है पिछे यहांगी इसको बारा गंटय करेगए कि सब्सक्राइम कोई परक नहीं पड़ता इसको बारी की बात है कोई फरक नहीं परता तो इसको अपन क्या कर लो 12 गंटे वाला कर लो तो क्या हो जाएगा हर 12 गंटे में कितनी हो जाती है 2 गंटे पीछे हो जाती है तो दोस्तों इतना पता है कि जब ये वाली राइट जो सही वाली जो गड़ी है जब वो 12 गंटे चल जाती है तो यह वाली कितनी चलती है, 10 गंटे ही चलती है, क्योंकि अरे भईया इसमें यहाँ पे 24 गंटे में 2 लेट हो जाती है, तो दोस्तों यहाँ पे 24 हो जाएगा, और यहाँ पे 24 गंटे में कितना चल पाएगी, यह 22 ही चल पाएगी, तो वह वाले अलग बन जाएगी, कोई दि देर हो गया तो दोस्तों यहां से समझ में हो जाएगा अब टोटल यह गड़ी चली कितनी है वह हम देख लेते हैं भई गड़ी को मैच कब किया था तो दोस्तों जब यह 10 गंटे चलती है तो यह कितना चलेगी तो कितना हो जाएगा बारा बटे में यह 60 और मंटिप्लाई में 10 और मंटिप्लाई में 60 तो कितना हो जाएगा छह बार कट गया और यह कितना हो जाएगा 72 आर्स कितना हो गया 72 आर्स से चलेगी सही वाली गड़ी तो दोस्तों कितना हो गया संडे को सुबह 9 बजे की बात हो गई उसके बाद मेरे को इसमें कितना एड़ करना है प्लस के 72 आर्स के बाद में यह क्या बता देगी सही समय बता देगी तो दोष्मों CDC बात है Sunday हो गया Sunday के बाद में Monday एक दिन Tuesday और Wednesday कितना अजाएगा Wednesday कितना आ गया 9 AM कितना आ आजाएगा अब यit answer कि यह क्या दिखाएगी sarji CDC बात है तीन दिन बाद में क्या टाइम हो जाएगा Wednesday का सुबह 9 नो बज रखे हैं जब यह आपको क्या बता रही है तो इसमें कितना हो जाएगा आपका वेनेस डे 9 एम एक्चुल में जो टाइम है वो आपका कितना बजेगा 9 एम बजेगा ठीक है न तो आप लोगों के यह आपको समझ में आगया होगा भी यह कितना फरक आया किस तरीका है क्योंकि हर 12 गंटे में 2 गंटे पीछे हो जाती है तो जैसे ही दोस्तों हर 12 गंटे में 2 गंटे पीछे हो रही है तो टोटल कितने है आपके पास में 12 अब हर 12 गंटे में इतनी पीछे हो गई, दस गंटे में हो गई, बारा गंटे में हो गई, कोई भी सवाल, कैसा भी सवाल बनाए, आप लोग क्या कर लोगे, इनको सोल कर लोगे, पीछे हो जाए, आगे हो जाए, हैना, जब तेज चल जाती तो यहां पर यहां पर यहां पर चौदा हो भूगे थे, कितने मिनेट में क्रोश करती है, 55 मिनेट में क्रोश कर देती है, 70 मिनेट में गंटे वाले सुई को अ करती है उस से सवाल देख लिए थे, टाइप 2 के अंदर हम लोगों ने किस तरीके की सवाल कर ले थे, slow और fast हो जाती है, वो देख लिया था, और यहां पर यह ये इतने ही तरीके के सवाल बनते थे, आपके क्लोक मैंने आपको chapter क्या हो गया, आज क्या होता है, complete होता है, हम दोस्तों देखो, अब reasoning के अंदर है ना, जैसे कि आप लोगों ने comment में आप लोगों ने लिखा था कि सर आगला topic है ना, puzzle करवा दो, तो दोस्तों puzzle के लिए इतने नमर पर बैठा है, इतने नमर पर बैठा है, तो वो सारी जो language जो होगी, वह मैं आप लोगों को ranking chapter में, और sitting arrangement, ranking और sitting arrangement, दोनों का आपको इंतजार करना पड़ेगा, तब जाकर के मैं आपको puzzle पड़ा पाऊंगा, clear है दोस्तों, तो एक बार आपका, जो puzzle आप लोगो समझ में आएगा, ठीक है, clear है, तो ranking पड़ लीजिए, ranking के बाद में sitting arrangement कराऊंगा, और फिर उसके बाद में puzzle पे आएंगे अपन लोग, ठीक है, तो puzzle का तो यह रहा, वो थोड़ा सा आप लोगों के जो comment मैंने और देखे थे, कोई maths के topic भी एक दोर topics हैं, जो भी maths के लिए ठीक है, तो अभी reasoning वाला जो portion है, इसके भी लेते रहूँगा, साथ-साथ में time मिला, तो इसकी भी classes बनती रहेंगी, तो अपन जो देखते हैं कि कुछ maths का, कुछ topics हैं, जो हम लोग पढ़ लेते हैं, clear है, दोस्तों, तो मैं maths की कुछ topic है, अगली class में, उसके साथ में हम ल अधिन की की कैग है, जोस्तों तो भी में हुआ है, कि कुछ brightness बसे हैं, कि इसकी भी उन सेगी क्या हम जो जोग म केस हैं, अधिए्ट परेण साथ ल्मेज़ा जये स्वान कि को भीम क्ष़ती में हैं, तो स्ञ γणार नोड़ मैं से लिएसma का घान से हैं, भी में हम उतान कि व